रैपर हनीसी पर पाचपावली थाने में दरजओ ए मामले में अदालत ने शनिवार को थाने में उन्हें उपस्तत रहने की आदेश दे थी शनिवार के शाम हनी सीन नाकपुर पहुची उनके दो वकीलों ने पाचपावली थाने पहुच कर योयो के नाकपुर पहुचने की जानकारी दी लेकिन साधन उपलब नहीं होने की कारण सैंपल नहीं ले गए सूतरों से मिली जानकारी के अनुसा बताया जा रहा है कि रविवार को पुलिस उनके वॉइस सैंपल लेगी ग्यात हो कि एक विवादत गाने में कई अभधर टिपड़ी और गालियां होने के कारण हनी के खिलाफ पुलिस में शिकायत की गई थी पुलिस वारा मामला दर्ज नहीं किया गया तो शिकायत करता ने कोट का दर्वाजा खट-कटाया इस मामले में हनी को जमानत मिल चुकी है गाने में सुनाई देने वाली आवाज हनी की ही है या नहीं इसका पता लगाने के लिए पुलिस ने वॉइस सैंपल देने को कहा था शनिवार की शाम हनी नागपुर पहुचे और वर्दा रोड की एक होटल में रुखे उनके वकील थाने पहुचे और पुलिस को वॉइस सैंपल की प्रक्रिया पूरी करने को कहा लेकिन पुलिस के पास वॉइस सैंपल लेने की संसादन नहीं थे जिन यंत्रों पर वॉइस सैंपल रिकॉर्ड करने हैं वो एंटी करप्शन भ्यूरो के पास उपलब्ध है कार्यालिन समय खत्म होने के कारण शनिवार की रात वॉइस सैंपल लेना संभव नहीं था इसलिए पुलिस ने हनी के वकीलों को रविवार को सैंपल लेने की जान करी दी कैमरा परसन अखिलेश भारत वाज के साथ दिशाटवा बीसेन न्यूस नाकपुर